Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। मरीजों की मजमूई तादाद दस लाख बीस हज़ार आठ सौ तिरानवे तक जा पहुँची। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। टोरंटो में कोरोना वायरस की तीसरी लहर बेकाबू हो गई। स्कूलों को बंद कर दिया गया। कोविड के फैलाव को रोकने में मदद मिलेगी। यूक्रेन का तैयारा गिराने का इल्ज़ाम, दस अहदेदारों पर फर्द जुर्म आयद। कनाडा का मुलजिमान के कड़े एहतसाब का मुतालबा। हादसे में सौ कैनेडियन हलाक हुए थे। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में पाँच दिनों में पंद्रह हज़ार कोरोना केसेस रिपोर्ट। सूबे में एक बार फिर स्टेट होम ऑर्डर का निफाज, अस्पतालों पर दबाव बढ़ने लगा। बाइडन का 18 साल से ज़ायद उम्र के नौजवानों के लिए वैक्सीनेशन का ऐलान। जो बाइडन का कहना था कि हमारा वैक्सीन प्रोग्राम कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। मुल्क भर में वैक्सीनेशन कामयाबी से जारी है। दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। कोरोना वायरस से दुनिया में तेरह करोड़ तीस लाख से ज़ायद अफराद मुतासर। दुनिया भर में कोरोना वायरस से एक दिन में तेरह हज़ार से ज़ायद अमवात। कैटरीना कैफ समेत तीन बॉलीवुड फनकारों में कोविड 19 की तस्दीक। कैटरीना कैफ ने Instagram स्टोरीज में तस्दीक कर दी। कहती हैं कि डॉक्टरों की तजवीज़ करदा तमाम हिफाजती तदाबीर पर अमल कर रही हूँ। मिसेस श्रीलंका को ताज पहनाकर वापस ले लिया गया। मिसेस श्रीलंका के लिए स्टेज पर लड़ाई। फातिह हसीना के सर पर चोटें, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर आला तरीन quality 75% food grade alcohol non sticky और नॉन ऑयली फार्मूला आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com।
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख अठारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद दस लाख बीस हज़ार आठ सौ तिरानवे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें तेईस हज़ार एक सौ इकतालीस हो गईं, जबकि नौ लाख सैंतीस हज़ार चार सौ तिरपन अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद तीन लाख सड़सठ हज़ार छः सौ दो तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद सात हज़ार चार सौ अट्ठावन है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख अठारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद दस हज़ार सात सौ एक तक पहुँच चुकी है।
कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में एक लाख चौवन हज़ार एक सौ पच्चीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि दो हज़ार एक अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई, जहां एक लाख पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार चार सौ नवासी है।
टोरंटो के डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड के तमाम तलबा टोरंटो के आला हुकाम के हुक्म के तहत बाकी हफ्ते तक फासलाती तालीम हासिल करेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बुध से टोरंटो के डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड के तमाम तलबा टोरंटो के आला हुक्काम के हुक्म के तहत बाकी हफ्ते तक फासलाती तालीम हासिल करेंगे। टोरंटो पब्लिक हेल्थ का कहना है कि अगले हफ्ते बहार के वक्फे के बाद उन्नीस अप्रैल को टोरंटो में तालीम का आगाज़ होगा। बोर्ड का कहना है कि हमें टोरंटो पब्लिक हेल्थ का पैगाम मिला, जिसमें health protection and promotion act के सेक्शन बाईस की इस्तिदा की गई है कि टोरंटो के तमाम स्कूलों को बंद रखने का हुक्म दिया जाए और इससे कोविड के फैलाव को रोकने में मदद मिलेगी। टी पी एच ने कहा है कि कोरोना की वजह से स्कूलों को बंद रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे ख़तरे और संगीन बीमारी और मौत के ख़तरे दोनों में इजाफा हो सकता है। बदकिस्मती से मौजूदा हालात का तकाजा है कि मकामी स्कूलों में तलबा, असातिज़ा और अमला समेत हमारे स्कूलों के लोगों की हिफाजत के लिए मुश्किल फ़ैसले करना पड़ेंगे। टोरंटो के कुछ स्कूलों में वबा फैल चुकी है, उनमें बाईस वो स्कूल भी शामिल हैं जो पीर को बंद कर दिए गए थे और ये कि तमाम स्कूलों को बंद करना अब सबसे अच्छा इकदाम है।
ईरान में गुज़िश्ता साल यूक्रेन के मुसाफिर तैयारे को मार गिराने के इल्ज़ाम में दस अहदेदारों पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
ईरान में गुज़िश्ता साल यूक्रेन के मुसाफिर तैयारे को मार गिराने के इल्ज़ाम में दस अहदेदारों पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई।
راهداری قرار مشاهده می‌کنید. کیسه های جسدی که جنازه کاملا تجزیه شده.
यूक्रेन के मुसाफिर तैयारे में सवार एक सौ छिहत्तर अफराद में से सौ से ज़ायद अफराद का ताल्लुक कनाडा से था, जिनमें पचपन कैनेडियन शहरी भी थे।
همه در حال کمک رسانی و امداد رسانی هست.
अरब मीडिया के मुताबिक ईरान के एक फौजी प्रोसिक्यूटर ने यूक्रेन के तैयारे हादसे पर पेशरफ्त से आगाह किया। उनका कहना है कि दस मुलजिमान को बहुत जल्द अदालत में पेश किया जाएगा।
راهداری قرار مشاهده می‌کنید.
दस अफराद को इंजबाती कार्रवाई का सामना होगा, जिनमें उन्हें मुलाजमत से रुखसत या मुद्दत मुलाजमत में तख़फ़ीफ़ भी हो सकती है।
کیسه های جسدی که جنازه کاملا تجزیه شده. همه در حال کمک رسانی و امداد رسانی هست.
ताहम फौजी प्रोसिक्यूटर ने मुलजिमान के नाम बताने से गुरेज किया है। गुज़िश्ता साल ईरानी मिसाइल लगने से तेहरान से उड़ने वाला यूक्रेन का तैयारा गिरकर तबाह हो गया था, जिसमें सवार तमाम एक सौ छिहत्तर मुसाफिर हलाक हो गए थे। ईरान ने वाक़े को इंसानी गलती करार दिया था।
راهداری قرار
वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि उनकी हुकूमत को इस मामले पर ईरान की तरफ से जवाबदेही की कमी के बारे में सख्त तशवीश है।
مشاهده می‌کنید. کیسه های جسدی که
ट्रूडो ने एक न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान कहा कि कनाडा बैनुल अक़वामी बरादरी के साथ हवाबाजी के मयार को बेहतर बनाने और मुतासरा अफराद के अहल खाना को मुआवजे की फराहमी ईरान से इंसाफ के हुसूल के लिए काम करेगा।
جنازه کاملا تجزیه شده. همه در حال کمک رسانی و امداد رسانی هست.
कनाडा की ओपोजिशन पार्टी के सरबराह का कहना है कि इस मामले पर ईरान पर मज़ीद दबाव बढ़ाने की ज़रूरत है।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में हुकूमत की जानिब से एक बार फिर स्टे एट होम ऑर्डर नाफिज किया जा रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत की जानिब से एक बार फिर स्टे एट होम ऑर्डर नाफिज किया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ओंटारियो प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि यह मुमकिन है कि वो जल्द ही सूबे भर में एमरजेंसी ब्रेक के अलावा सेहत आमा की मजीद पाबंदियों का भी ऐलान कर दें, क्योंकि कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है और अस्पतालों पर दबाव बढ़ता जाता है। डग फोर्ड का कहना था कि हमें इस मसले पर तवज्जो मरकूज़ करना होगी कि ये मसला ज़्यादा वहाँ है जहाँ तीन खित्ते यार्क, पील और टोरंटो में कोविड के साठ फ़ीसद केसेस पाए जाते हैं। उन्होंने कहा कि काम तो पूरे सूबे में करना चाहिए, लेकिन हम बस उन्हीं इलाकों पर तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं जहां कोरोना केसेस ज़्यादा हैं। उन्होंने कहा कि वो नए इकदामात पर तबादला ख्याल करेंगे, लेकिन उन्होंने इस बात का आदा किया कि उन्हें रेस्तरां बंद रखने पर बहुत अफसोस है। उन्होंने मजीद कहा, मुझे ऐसा करने से नफरत है, लेकिन फिर भी हमें मजीद पाबंदियाँ आयद करना होंगी। सूबे में गुज़िश्ता पाँच दिनों में कोविड नाइन्टीन के तकरीबन पंद्रह हज़ार नए केसेस रजिस्टर्ड हुए और अस्पतालों में भी इस वक्त किसी और मर्ज के मुकाबले में कोविड नाइन्टीन के मरीज़ ज़्यादा इंतहाई निगहदाश्त में हैं। वबाई अमराज के माहिर ने फोर्ड को मशवरा दिया है कि कम से कम दो मरतबा दो से चार हफ्तों तक घर पर ही रहने का हुक्म जारी किया जाए। जनवरी में ये करना था, लेकिन इंतज़ामिया ने इन्फेक्शन की तीसरी लहर के लिए अभी तक काम नहीं किया है।
अमरीकी सदर जोसेफ बाइडन ने 18 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए कोरोना वैक्सीनेशन का ऐलान कर दिया। 19 अप्रैल से लोग वैक्सीन लगवा सकेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर जोसेफ बाइडन ने 18 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए कोरोना वैक्सीनेशन का ऐलान कर दिया। 19 अप्रैल से लोग वैक्सीन लगवा सकेंगे। जो बाइडन का कहना था कि हमारा वैक्सीन प्रोग्राम कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। अमरीका 150 मिलियन शॉट्स का इंतजाम करने और बासठ मिलियन अफराद को वैक्सीन लगाने वाला पहला मुल्क है। वाज़ेह है कि अमरीका में इससे पहले अठारह साल से ज़ायद उम्र के अफराद की वैक्सीनेशन की तारीख यकम मई मुकर्रर की गई थी।
दुनिया भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 6 लाख से ज़ायद कोरोना वायरस के नए केसेस सामने आए हैं, जबकि तेरह हज़ार से ज़ायद अफराद मौत के मुंह में पहुंच गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसके मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान छः लाख से ज़ायद कोरोना वायरस के नए केसेस सामने आए हैं, जबकि तेरह हज़ार से ज़ायद अफराद मौत के मुँह में पहुँच गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद तेरह करोड़ तीस लाख साठ हज़ार पाँच सौ पैंसठ तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात अट्ठाईस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ सैंतालीस हो गई, जबकि दस करोड़ तिहत्तर लाख तेरह हज़ार नब्बे कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक पाँच लाख सत्तर हज़ार दो सौ साठ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ पंद्रह लाख साठ हज़ार चार सौ अड़तीस हो चुकी है।
कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर आ गया है, जहां इस जानलेवा वायरस से तीन लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ चौंसठ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद एक करोड़ इकतीस लाख छः हज़ार अट्ठावन हो गई। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से तीसरे नंबर पर आ गया, जहां इस वायरस से एक लाख छियासठ हज़ार दो सौ आठ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा एक करोड़ अट्ठाईस लाख एक हज़ार सात सौ पिचासी मरीज सामने आ चुके हैं। भारत में कोरोना वायरस के बाईस अमवात की तादाद एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ बयासी हो गई, जबकि केसेस की तादाद तैंतालीस लाख चौंसठ हज़ार पाँच सौ उनतीस हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात बत्तीस हज़ार छः सौ सड़सठ तक जा पहुँची हैं, जबकि कोरोना वायरस के केसेस पैंतीस लाख उन्नासी हज़ार एक सौ पिचासी हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बयालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात छः हज़ार सात सौ ग्यारह रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद तीन लाख चौरानवे हज़ार एक सौ उनहत्तर तक जा पहुंची है।
भारत में कोरोना वायरस की नई लहर के नतीजे में बॉलीवुड फनकारों में कोविड 19 के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
भारत में कोरोना वायरस की नई लहर के नतीजे में बॉलीवुड फनकारों में कोविड 19 के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अब कैटरीना कैफ, विकी कौशल और भूमि पेडनेकर भी इस फहरिस्त में शामिल हो गए हैं, जो कोविड 19 का शिकार हो गए हैं। कैटरीना कैफ ने Instagram स्टोरीज में इस बात की तस्दीक की कि उनमें कोविड 19 की तशख़ीस हुई है। अदाकारा ने बताया कि मुझ में कोविड 19 की तशख़ीस हुई है, जिसके फौरी बाद घर में करंतना में चली गई हूँ। मैं अपने डॉक्टर्स की तजवीज़ करदा तमाम हिफाजती तदाबीर पर अमल कर रही हूँ। मुझसे राब्ते में रहने वाले हर फर्द से मेरी दरख्वास्त है कि वो अपना टेस्ट फौरी करवा लें। इससे कबल पाँच अप्रैल को अदाकार विकी कौशल में भी कोविड 19 की तशख़ीस हुई थी। विकी कौशल और कैटरीना कैफ के दरमियान रोमानवी ताल्लुक की अफवाहें काफ़ी अरसे से गर्दिश कर रही हैं, ताहम दोनों की जानिब से तरदीद या तस्दीक नहीं की गई। विकी कौशल ने Instagram अकाउंट में कोविड 19 की तशख़ीस के बारे में बताया था और ख़ुद को घर तक महदूद कर लिया था। कैटरीना कैफ और विकी कौशल के साथ साथ अदाकारा भूमि में भी पाँच अप्रैल को कोविड 19 की तस्दीक हुई थी। इन तीनों से कबल गुज़िश्ता दिनों भारत के कई अदाकारों में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। अक्षय कुमार, आमिर खान, कार्तिक आर्यन, गोविंदा, फातिमा सना शेख, परेश रावल, आलिया भट्ट, रणबीर कपूर और दीगर में हालिया दिनों में कोविड की तशख़ीस हुई।
मिसेस श्रीलंका 2021 के लिए स्टेज पर लड़ाई हुई, जहां पर फातिह हसीना से चंद ही लम्हों बाद ताज छीन लिया गया। लड़ाई के बाद फातिह हसीना के सर पर चोटें आई हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मिसेस श्रीलंका 2021 के लिए स्टेज पर लड़ाई हुई, जहां पर फातिहा हसीना से चंद ही लम्हों बाद ताज छीन लिया गया। लड़ाई के बाद फातिहा हसीना के सर पर चोटें आई हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक पुष्पिका डी सल्वा को सरकारी टीवी चैनल पर सबके सामने मिसेस श्रीलंका का ताज पहनाया गया था, लेकिन कुछ ही देर बाद 2019 में मुकाबला जीतने वाली खातून ने पुष्पिका से ताज छीन लिया और दावा किया कि मिसेस डी सल्वा की तलाक हो गई है, लिहाजा ये एजाज़ नहीं दिया जा सकता। 2019 में फातिहा करार दी जाने वाली कैरोलिन जॉरी ने पुष्पिका डी सल्वा से ताज छीनने के बाद इंतजामिया को मुकाबले का वो कानून याद करवाया जिसके मुताबिक मुकाबले में हिस्सा लेने वाली खातून को शादीशुदा होना चाहिए, तलाक याफ्ता नहीं। वीडियो में देखा जा सकता है कि मिसेस जोरी ने वहां पर मौजूद शायकीन से कहा कि इस मुकाबले में कानून है जो कहता है कि हिस्सा लेने वाले की शादी हुई हो और वो तलाक याफ्ता ना हो, लिहाजा मैं एक ऐसा कदम उठा रही हूँ जिससे ताज दूसरे नंबर पर आने वाली खातून को मिलेगा। बरतानवी मीडिया के मुताबिक उन्होंने ताज दूसरे नंबर पर आने वाली खातून के सर पर रख दिया। सब कुछ देखने, सुनने और सहने के बाद पुष्पिका डी सल्वा आबदीदा होकर स्टेज से चली गई। बरतानवी मीडिया के मुताबिक मुकाबले के मुंतजमीन ने पुष्पिका डी सल्वा से माफ़ी मांगी है और तस्दीक की है कि वो तलाक याफ्ता नहीं है। Facebook पर एक पोस्ट में डी सल्वा ने बताया कि अपने शौहर से अलग हो गई थी, ताहम वो तलाक याफ्ता नहीं। अपने सर पर चोटें आने के बाद अस्पताल गई। जिस तरह उनकी तस्दीक की गई उसके खिलाफ कानूनी चाराजोई करूंगी। उन्होंने लिखा कि अभी मैं तलाक याफ्ता औरत नहीं हूँ। एक अच्छी औरत और हकीकी क्वीन वो होती है जो ताज हासिल करने में दूसरी औरत की मदद करे, ना कि ऐसी औरत जो इससे उसका जीता हुआ ताज भी छीन ले।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.